नमस्कार आप देख रहे हैं यूजवल इंडिया आपके साथ मैं हूँ काज़ो नरायन उत्तर प्रदेश की तीन सीटों पर सुमबार को उपचनाव हो रही है यूपी की पूरी सियासत का रुख ये उपचनाव तै कर सकते हैं चनाव की एहमेद इससे समझी जा सकती है कि नतीजों के ओपर मुखे विपक्षी दल समाजवादी पार्टी के मुखिया खिलीश व्यादर उनकी पतनी के खदावर नेता आजम खान का सियासी कदर ठिका हुआ है खासकर मेनपुरी लोगसभा उपचनाव पर सबकी निगाहे ठीकी हुई है उत्तरप्रदेश की मेनपुरी लोगसभा रामपुर और खतौली विधानसभा सीटों के उपचनाव के लिए समबार को मतदान जारी है इन उपचनावों में बीजेपी और समाजबादी पार्टी के गडवन्दन के बीच सीधा मकावला है सपा गडवन्दन में रास्टे लोगदल भी है जबकि वहुजन समाजपार्टी और कॉंग्रिस ने इस उपचनाव में अपने उमीदवार मैदान में नहीं उतारे है राज़ निर्वाचन कारले से मिली जानकारी के मताबिक उपचनाव के लिए मतदान सुभा साथ बजे से शुरू हो चुका है जो कि शाम छे बजे तक चलने वाला है और परिणामों की घोशना आठ दिसंबर को की जाएगी इन उपचनाव में कुल 24,43,000 मतदाता अपने मतादिकार का इस्तमाल कर सकेंगे इसमें 13,14,000 पुरुष और 11,000,000 से जादा महिलाएं और 132 अनिश्रेणी के मतदाता शामिल है उपचनाव के लिए करीब 1945 मतदान केंद्र और 3062 मतदेस धल बनाए गए है वहीं सुतंत्र और निश्पक्ष धंग से चुनाव कराने के लिए सुरक्षा व्यवस्ता भी बख्वू भी नजर आ रही है मैंपुरी लोकसभासीट सपा संस्थापक मलायम सिंग यादफ के निधन के कारण खाली हुई थी वहीं रामपुर सदर विधान सभासीट आजम खान को नफरत भरा भाशन देने के मामले में तीन साल के सज़ा सुनाय जाने और खौतौली सीट बीज़ेपी विधायक विकरम सिंग सेनी को मुझभण अगर दंगों से जुड़े एक मामले में दो साल के सज़ा सुनाय जाने कोई असा नहीं होगा क्योंकि दोनों ही जगा बीज़ेपी का पौर्ण बहुमत से ज्यादा का संख्याबर है मगर इन उप्चनाव में हार जीत का मनोवज्ञाने कसर साल दो हजार चौविस के लोग सबर चुनाव पर सीधे तोर पर पड़ सकता है और तीन सीटों पर उप्चनाव जा रही है उत्तरप्रदेश में मैनपुरी रामपुर और खतौली तो ऐसे में क्या कुछ अपडेट है किस तरह से लोग किन-किन मुद्दों पर चुनाव दे रहे हैं किसकी छवी कैसी है तमाम चीज़े जानने के लिए मेरे सही होगी दा इंट्रस्टिंग नजर आ रही है क्या लग रहा है जिम्पली आदफ कह रही है कि आज का दिन है सक्ची शद्धाजली नेता जी को देने की नहीं देखे नेता जी की याद में चुनाव जरूरा है लेकिन समाजवदी पार्टिंग के पास अब साख बचाने के एलावा कोई उपाई नहीं है पड़ी बात यह ऑफ पूर बहुमत के साथ-साथ उसके捏Мडर में इधर यूपी में समाजोदीपार्टी फार्टी के खाते में अगर आ जाती है तो यह मालेजे कि अभी वीडियो में दिखाए जाता है कि समाजवधी पार्टी ने लगातार इस पर आरोप लगा दिया है चुनाव आयोग लगातार वो शिकायते कर रहे हैं कल भी समाजवधी पार्टी कर देली गेसल निर्वाचन आयोग से मिला था कि मांदारी से निरिश्पस से जा रहा है ऐसे में समाजवधी पार्टी को भी साग बचानी है और भार्टी जनता पार्टी भी चुनाव जीतने की पूरी कसर कर रही है तो विपक्ष के लिए कहीं ना कहीं यह जो चुनाव है वह ज्यादा मैतपूर हो जाते हैं उप चुनाव क्योंकि यह सीधे रास्ता 2024 का तैग कर रहे हैं अगर यहाँ पर सपा को वाकई बहुमत मिलता वा नजर आता है इन तीनों सीटों पर तो यह कहा जा सकता है कि विपक्ष कमबैक कर सकता है लेकिन अगर जनता विपक्ष को सिरी से नकार देती है तो 2024 बहुत मुश्किल हो जाएगा विपक्ष के लिए नजर सेंठ लगाकर के उन सीटों को अपने पाले में लाकरकर के विजेरत हासिल करना है समाजवादी पार्टी को अपना गड़ बचाना है दोनों के पास अपने अपने टास्क है और इन टास्कों में जो आरो प्रत्यारोग का सिल्सिला चला है यह साम पांच बहुत तक चलेगा हो सकता उसके दूसरे दिन भी चले निर्वाचन आयोग के पास चैलेंज है उसको निस्पत चुनाव कराना है फिरशासन को इस बात का सांतिवस्ता बनी रहा है समाजवाधी पार्टी के पास तीन सीटों का जीतना इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि एक तो उनके परिवार से साख जुड़ी है दिंपल यादाओ अखलेश यादों की पतनी भी है और मैं कह सकता हूं कि महिला में लीडर भी जाती है मैं पूर सब्सक्राइब कर दो परिवार के साख नहीं बचा पारें तो अन जीलों की कैसे बचाएंगे दूसरा रामपूर की बात के जाए रामपूर में देखिए आजम कान साब की सबसे बड़ी जीत यही होगी कि वह फिर से समाजवाधी पार्टी की जीत खाते में दर्श कर दें और भारत जनता पार्टी की सबसे करारी हार यह होगी इतना सब कुछ करने के बाद सरकारी उत्पूर के बाद भी अगर वह सीट नहीं बचा पाए तो इसका मतलब रामपूर की जनता का दिल नहीं जीत पाए यानि आजम कान पर हुए उत्पूर की पर फाइदा काम के छे बड़े तक होना है क्या लग रहा है कितना जनता इंटरस्स दिखा रही है क्योंकि जैसा कि आपने बी बताए कि तीनों ही अगर सीटों की हम बात करें तो कहीं ना कहीं सपा का गड़ रहा है और मैंपूरी और रामपूर तो खास कर तो ऐसे में अपनी साख वजा कि पुर्जोर कोशिश तो यहां पर की है समाजवादी पार्टी ने लेकिन जनता का रुख क्या बता रहा है आप ग्राउंड जिरो पर मौजूद रहते हैं जनता के बीच पहुंच रहे हैं क्या लगता है नोग चुनावों में कुछ बद्लाव नजर आएगा कि तक तक तो मुझे लगता है कि 70 या 55 परसंट तो हो जाना चाहिए आराम से क्यूंकि छे गंटे में अगर मालिए 31 परसंट हो गया है तो बचे हुए बाकी घंटों में भी हो जाना चाहिए 55-50 परसंट और यही जतने ज्यादा मत्दान होंगे उतनी ज्यादा समाजवाद से जनता पर असर पड़ा है या पीडित होकर के समाजवादी पार्टी को विकल चुना जा रहा है समाजवादी पार्टी के खाते से अगर सीट निकली तो बाजपा को यह बात मालूम पड़ जाएगी कि विकास का मुद्दा बले नहों लेकिन जनता उनकी तरह आकर्शित है कानून व्यस्ता उनकी बातों से और उनके कार गुजारों से लेकिन अब बात यहां पर आ रहे हैं एकत्तिस परसंद जी सबसे मद्दाताओं ने वोट डाला है मद्दाताओं की दिल्चस्पी लगतार दिख रही है कुछ आरोप जो हैं यहार चुनाओं में लगते हैं कु इतने जितने ज्यादा फृतिशत बढ़ेगा उतने ज्यादा वदेश्रा पार्टी को अमीद है कि अगर अगे मदान ज्यादा हुआ ठीके निकलेगी मदान कम हुआ उसकी इतने ख़त्रे में एंगी यही बात भारत Way relationship party को भी सोच्चना है अगे जितने मदान होगा भारतय तेखना होगा कि कमल खिल जटा या फिर मुर्चा जाता है और इस चुनाव में यहीं ते तय होगा ज़ागा इस चुनाव में दोल जपाना की ताना डिहां को ते थो प्र रामपूर में जिस तरह से आजम खान को जाना पड़ा और तमाम आरो कुन पर लगे हैं उनकी चौबे भी कही न कही धूमिल हुई है ये जरूर कहा जा सकता है जिस तरह से उन्होंने जेल में तीन साल बिताए उसके बाद अब रामपुर में आज उपचुनाव हो रहा है तो वहां मुसलिम बाहुले शित्र है यहार कोई जानता है क्या लग रहा है कि कितना असर ज जनता उसके दर्द में मरहम लगाकर उनको जीत का तौफा देगी या भारत जनता पार्टी के सरकारी सिकंजे पर एक और महरा बना करके उनको विजय प्राप कराईगी देखिए मैं आपसे पहले भी कहाता है कि समाजवादी पार्टी खाते में सीट गई तो आजम खान के दर्द पर मरहम है जनता के राय जानने की कोशिश कर रही हूं जनता सुभा से ही निकली हुई है और देखिए अगर बाग के गाओं देहाग की तो वहां पर ठंड सुभा से यह लेकिन उसके पावजूद भी हमने देखा है कि सुभा से ही अच्छा खासा वोटिंग परसें या फिर योगी राजपर भरोसा फिर से जताने की तयारी जनता ने कर ली है क्या चल रहा है उनके मन में प्रत्याशी पसंद कर रहे हैं या फिर सिर्फ पार्टी पर वोट जा रहा है नहीं देखे मैंने आपसे पहले भी बात बात बताई थी कि देखे दो कंडिशनों में ये काम होगा और सबसे बड़ी चीज तो यह है जिस हिसाब से काम चाहिए उत्तर परदेश के कर बात की जाए तो उत्तर परदेश के मैन पूरी चुनाओं बहुत ही अहम है रामपूर उत्तर परदेश के जाए टो मद्दाता के जा रहे हैं तो मद्दाता में ये बात समने आरहे है कि मद्दाता जितने भ्तस्कित बढ़ें गए उससे तो इसलिंगा दो कि पता चलेगा कि他们 के सिमारा परदेश पर्देश परद 215 लिए मaways निकल रहे हैं मुस्थं कर रहे हैं जो एस पी आवास पर धरना दे रही है आजम खान के खिलाब तो वो मुस्लिम मेरा फिर कौन थी अगर समाजवधी पार्टी से मुस्लिम लोग नाराज नहीं है और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात आ रही है पासमांदा या पिछड़ा मुसल्मा वो यह तरह करेगा कि apa objective one लंगा कर देना है यहा असीम दयाका को जिता जिताना है उनके हाथ प्रित्याशी को यह भाधसी जनता को जाना थे तरह भारतेंता पार्टी के पास जो किशला समाज किशलियान नहीं हो लुबह भाने को परियास जिए कि नमघुष कर रही हार प्रोग्राम में हर चुन और जो वो महिलाएं कॉन सी थी जिनों दर्ना दिया और पुछले पसमान्दा समाजी तेह करेगा कि आजम खान को वोट देना है कि देने कुछ नाराज भी चल रहे है दो कंडिशनों में समाजवधी पार्टी के सीट इसमें फसेगी लेकिन मैंनपूरी से सीट मुझे लगता है लेकिन अब यह बात दर्द पर मरहम के साथ होगी आजम खान सहाब को वहां के जनता उनके जुल्म उत्पिड़न वह उन पर दर्द पर मरहम देती है या फिर सीधे सीधे जखम पे नमक चलगकर वाजवधी पार्टी को सब्सक्ता सौब देती है अगर हम मैंनपूरी की करें तो मैंनपूरी में क्या परिवार अपनी साख बचा पाएगा क्योंकि सीध के लिए चाच्वा भतीजा एक हुए है और साथी साथ छोटे नेता जी कहकर पुकार रहे हैं जन संबोधन कर रहे हैं तो बताने की कोशिश करिए कि क्या वाकी परिवार साख बचा पाएग मैंनपूरी में देखे मुस्लिम जाट यादो तीक त्रिकोडिये समिकरण पर ही सीध तै होती है मैंनपूरी हमेशा से समझवधी पार्टी के गड़ रहा है क्योंकि नेता जी के बाद अब यह सीध खाली है अब यहाँ पर एक चीज़ तो यह समझ लिए कि मैंनपूरी से दिमपल यादो का जीतना उतना ही जरूरी है जितना अंधेरे में दिया के जलना अगर यह सीध खत्म हुई तो समझ लिए कि दिया बुच जाएगा और भारत एजंटा पार्टी को एक नया एजंडा फिर मिल जाएगा क्योंकि मैंनपूरी में इन तीनों को देखना है और म मैंनपूरी में उन्होंने सिध्य महिला तीन या allum को खड़ां किया भाला किया दीमपल यादो का जीतना इसलिए ज्या परभावी माना जा रहा है क्योंकि वो महिला भी है ओं मैंन्कूरी की जंता इसलिए उनको जिटाने का परयास क atrás करेगी इसलिए मैंपूरी की जंता उ जो सूबे के आने वाले मुक्मंत्री होंगे, अगर कभी सत्ता उनकी आती है, तो उनी के परिवार का अगर कोई सदस्त को जीतता है, तो मैंपूरी का विकास होगा और मैंपूरी उनके घर से निकलेगा, मुक्मंत्री के परिवार, ये भी देखने वाली चीज है, तो कि अलावा जो मतदान हुआ है कितने प्रतीशे अब तक हो चुका है चाहिए मैंपुरी हो चाहिए रामपुरो चाहिए खौतौली हो कि खौतौली हो जाता है जिसरा से मुझवण अगर दंगे हुए उसके बाद से जब वह आरोपी बनाए गए जो यहां से विधायक थे तो अब यह सीट खाली हुई है तो क्या लगता है उसका असर दिखाई देगा जैसा कि पता चल रहाता है कि सुबह साथ बज़े मतदान जो था ठाटारा प्रतीशत था लेकिन अभी दो बज़े के असपास पास पता चलादा कि एक तिस परतीशत मतदान महिंपुरी में हो चु तक आधा 30% हो गया है और मतदान हमेसा 60-70 के बीच में ही रहता है अगर 60-70 प्रतिशत मतदान हो जाता है इन तीनों जोगा पर तो समाजवादी पार्टी के चांसे ज़्यादा रहेंगे क्यों मतदाता है और अगर यहां पर 50 से भी कम हो जाता है तो चांसे भारत इनता पा समाजवादी पार्टी के चांसे जादा नजर आते हैं यानि कि फिर लोगसभाद चुनाव जो 2024 में होंगे उसमें भी विपक्ष की एहम भूमिका है वो बिल्कुल नजर आएगी धरातल पर नजर आ सकती है दानिश बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचानी के समाजवादी पार्टी लोहिया के मुख्या और सपा अध्यक्ष अखलीश यादव के चाचा शिफपाल सिंग्यादव के करीबी सयोगी रहे थे लेकिन अब प्रतिद्यूंदी बन चुके इसके अलावा रामपुर और खतौली में भी सुभा से मतदान हो रहा है अब बात है साख बचाने की परिवार की और साथी साथ अगर बीजेपी जित्ती है तीनों सीटों पर तो फिर दोहजार चौबिस में विपक्ष के लिए बहुत मुश्किर हो सकती है फ्राल फुर इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे है न्यूजवर इंडिया